हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। I hope कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों रोज़ की तरह एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ ढेर सारे ऐसे नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ ऐसे अमेजिंग से जुगाड़ जिससे आपके घर के मुश्किल काम तो आसान हो ही जाएंगे, साथ ही साथ चश्मे को जुराबे पहनाना क्यों ज़रूरी है, आज की यूज़फुल ट्रिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। और इन सारी ट्रिक्स की सबसे अच्छी बात यह है कि इन पर किसी तरीके का कोई भी फालतू पैसा खर्च नहीं होता। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए शुरू कर लेते हैं आज की सबसे यूज़फुल और इंटरेस्टिंग ट्रिक को। दोस्तों नॉनस्टिक बर्तन जितने ज़्यादा महंगे आते हैं उनका देखभाल करना, रख रखाव करना उतना ही ज़्यादा मुश्किल भी लगता है। यहाँ पर अक्सर नॉनस्टिक बर्तनों में बहुत ही ज़्यादा चिपचिपे से दाग हो जाते हैं। अगर हम ज़रा सी भी लापरवाही करेंगे ना तो उनकी कोटिंग ख़राब हो जाएगी, इसलिए किसी भी तरीके के स्क्रबर का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा। आज आपको नॉनस्टिक बर्तन को बिना किसी स्क्रैच पहुँचाए बहुत आसानी से क्लीन करने का एक बहुत ही अमेजिंग सा आपको ट्रिक बताती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप गैस को ऑन कर लीजिए और थोड़ा सा यहाँ पर हल्दी डाल लीजिए, थोड़ी सी चाय पत्ती डाल लीजिए और आइस क्यूब डाल दीजिए। आइस क्यूब अगर नहीं है तो पानी का यूज़ करिएगा और अगर आइस क्यूब आपके घर में है तो आइस क्यूब का ही इस्तेमाल करिएगा। इसके बाद इसमें ले लीजिएगा थोड़ा सा कोलगेट का पेस्ट। ध्यान रखिएगा वाइट वाला पेस्ट ही होना चाहिए। अब यहाँ पे कोई भी बेकार हो चुका पुराना सॉफ्ट सा आपको यहाँ पे टूथब्रश का इस्तेमाल करना है और इसी तरीके से पूरे आपको पैन के ऊपर इसको फैला देना है। इस ट्रिक का इस्तेमाल सिर्फ नॉन स्टिक बर्तनों पर ही आपको करना है, अदर जो एल्युमिनियम के बर्तन होते हैं उन पर इस्तेमाल करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप गैस को यहाँ पर ऑन रखिएगा और फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा। गरम फ्लेम पे ही आपको ये वाला काम करना है। सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के अंदर ये पूरा काम हो जाता है। उसके बाद आपको ये जितना भी इसके अंदर हमने ये मिश्रण मिलाया था इसको अलग से एक बर्तन में निकाल लीजिए और नॉर्मल साफ़ किसी भी पानी से आप इसको बढ़िया से वॉश कर लीजिए, लेकिन इसी ब्रश का इस्तेमाल करिएगा। इसके बाद आप देखेंगे जितनी भी चिकनाहट गंदगी थी वो पूरी तरीके से साफ़ हो गई है, बिना नॉन स्टिक बर्तन पर एक सिंगल स्क्रैच छोड़े। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं अगली ज़बरदस्त ट्रिक को। यहाँ पर तांबे के लोटे का इस्तेमाल हम हमेशा जल चढ़ाने के लिए या फिर पूजा पाठ में या फिर पीने के पानी के लिए करते हैं। आज मैं आपको इसका एक बिल्कुल हटके और एकदम अनोखा तरीका बताऊंगी जिसके बाद आप देखने के बाद खुश हो जाएंगे और आप भी कहेंगे कि काश ये ट्रिक हमें पहले पता चल जाती। तो सबसे पहले आपको एक तांबे का लोटा ले लेना है और लहसुन की पाँच से छः आपको कलियाँ ले लेनी है। अब यहाँ पे आपको सरसों का तेल ले लेना है और इसके अंदर थोड़ा सा आपको हल्दी पाउडर मिला लेना है, बिल्कुल वन पिंच हल्दी पाउडर, ज़्यादा नहीं। उसके बाद जो लहसुन की कलियाँ थी ना, ये आपको छिलकों के साथ ही इसी तरीके से कूट लेना है और यहाँ पर मिला लेना है इस तरीके से। और इस तरीके से गैस के ऊपर थोड़ा सा आपको गर्म कर लेना है। बस आपको यहाँ पे लहसुन को जलाना बिल्कुल नहीं है, थोड़ा सा कलर चेंज होना चाहिए। उसके बाद इस तेल को आपको लोटे के ऊपर इस तरीके से डाल देना है। चलिए आपको बताती हूँ कि इसका ज़बरदस्त यूज़ क्या होगा। अक्सर हमारे जो घर में बड़े बुजुर्ग होते हैं ना, आपने उनको सुना होगा कि तांबे के लोटे पे तेल लगाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसे आपको अपने पैरों के तलों में इस तरीके से मालिश करनी है जिससे कि आपको ढेर सारे फ़ायदे मिलते हैं। जिन लोगों को नींद अच्छी नहीं आती है, बार बार नींद टूटती है, उनको नींद अच्छी आने लगती है, डिप्रेशन उनका कम होने लगता है, जो टेंशन लेते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छी ट्रिक है। और आजकल तो सर्दियों के दिनों में जिनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, पैरों के तले ठंडे रहते हैं और बहुत ज़्यादा उनके पैरों में दर्द होने लगता है, तो ये वाली ट्रिक उनके लिए बहुत ही ज़्यादा रामबाण का काम करेगी। तो आप एक बार इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा, लेकिन आपको सिर्फ तांबे के लोटे का ही इस्तेमाल करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक को। दोस्तों चश्मे तो हम सबके घर में होते हैं, ऐसा कोई भी घर नहीं है जिसमें चश्मे ना लगे हों। तो यहाँ पर दोस्तों अक्सर घर में जो भी फैमिली मेम्बर्स होते हैं, खासतौर पे हमारे पापा मम्मी दादा दादी और आजकल तो छोटे बच्चों तक को चश्मे लग गए हैं। लेकिन इन चश्मों को रखने के लिए हमेशा हम एक डब्बे का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि हमारे चश्मे बिल्कुल सेफ रहते हैं। लेकिन कई बार वो डब्बा, वो पैकेट ख़राब हो जाता है और या फिर टूट जाता है, खो जाता है, हमें मिलता नहीं है। उस टाइम पे हमें समझ में नहीं आता इन चश्मों को सेफ तरीके से कैसे रखें, क्योंकि चश्मे बनाने में टाइम भी ज़्यादा लगता है और पैसा भी। तो इसे बिल्कुल ख़राब करने की या टूटने फूटने की गलती हम बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको जुराबों का यूज़ करना है। आपके घर में बेकार पड़े हुए जो डब्बे होते हैं ना, जैसे मेरे पास यहाँ पे ये हैंड फ्री का डब्बा है, आपके पास कोई मेडिसिन की जो बॉटल होती है ना, उसका जो बाहर का कवर होता है, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से इसको मोजा पहनाने के बाद जितने भी चश्मे आपके हैं वो आप बहुत आसानी से इस तरीके से कैरी कर सकते हैं। कई बार ट्रैवलिंग में हमें जाना होता है ना, तो हमें समझ नहीं आता कि आप चश्मों को कैसे साथ में लेकर जाएंगे। तो यहाँ पर आप इस ट्रिक का इस्तेमाल करके बहुत आसानी से अपने साथ चश्मों को कहीं भी लेके जा सकते हैं, जिससे कि आपके चश्मे बिल्कुल भी टूटेंगे फूटेंगे नहीं और बहुत अच्छे से कैरी हो जाएंगे और इस पर किसी तरीके का कोई भी स्क्रैच तक नहीं पड़ेगा। I hope कि आपको ये वाली ट्रिक बेहद पसंद आई होगी। अगली यूज़फुल ट्रिक देखने से पहले फटाफट से दोस्तों कमेंट करके बताइए कि आप इस वीडियो को अभी दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी वीडियो लोगों को कहां-कहां तक पसंद आ रही है। तो अगला है कि यहाँ पर आता है हमारे बेकार हो चुके डब्बों को लेकर। अक्सर हमारे किचन एरिया में जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो होता है हमारा चाकू। अगर चाकू किचन एरिया में अच्छा ना होना तो सब्जियाँ काटने का, काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। तो यहाँ पर अक्सर जब कभी भी हम नए चाकू लेकर आते हैं तो अक्सर इनकी जो धार है ना वो बहुत जल्दी से ख़राब होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि हम इनका डेली इस्तेमाल करते हैं। लेकिन चाकू को रखने का, रख रखाव का तरीका हमें बिल्कुल नहीं पता होता। आपके घर में जो बेकार पड़े हुए डब्बे, कंटेनर हैं या फिर टिफ़िन है ना, तो आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने चाकू को सेफ रखने के लिए, क्योंकि जो चाकू की धार है ना वो बहुत जल्दी से ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, किसी भी बेकार हो चुके डब्बे में एक ग्लास के करीब चावल डाल दीजिए, यानी कि चाकू का जो कट करने वाला एरिया है वहाँ तक वो पूरा भर जाना चाहिए। उसके बाद जितने भी घर में आपके चाकू हैं उनको इसके अंदर डाल दीजिए, इससे इनकी धार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और आपके जो नए चाकू हैं वो बिल्कुल वैसे के वैसे ही रहेंगे। तो आप इस ट्रिक को यूज़ करिएगा और आप बताइएगा कि आपको ये तरीका कैसा लगा। चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज की हमारी लास्ट और यूज़फुल ट्रिक को। दोस्तों जब कभी भी हमें आलू उबालने होते हैं ना, तो इनको छीलने में सबसे बड़ी मुसीबत होती है, क्योंकि जितने ज़्यादा आलू होते हैं उतना ही ज़्यादा हमारा टाइम भी खर्च होता है। और अगर सुबह की जल्दी हो तो उस टाइम पे इन आलूओं को छीलने में बहुत ज़्यादा टाइम हमारा ख़राब होता है। और अगर आप वर्किंग वीमेन हैं तो ये खास ट्रिक आपके लिए आपके लिए है। तो आप यहाँ पर हमेशा आलूओं को छीलने की जगह ना इस तरीके का कोई झारा हो, कोई करची हो जिसमें छेद हो, इसका इस्तेमाल करिएगा। इससे होता यह है कि आलू बहुत ही आसानी से एक तो मैश हो जाते हैं। अगर आपको आलू के पराठे बनाने हैं तो बहुत आसानी से आप ये काम भी कर पाएंगे। और ये जो आलू के छिलके हैं ना, ये बहुत आसानी से इनसे अलग हो जाते हैं। तो इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। फटाफट से इनके आलूओं को आपको ऐसे पिचका देना है। अगर आलू बहुत ज़्यादा गर्म है तो यहाँ पर आप किसी कटोरी का या बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि आलू बहुत ही आसानी से छील सकते हैं। अगर आपको सुबह जल्दी है, आप वर्किंग वीमेन हैं, बच्चे स्कूल जा रहे हैं और उस टाइम पर फटाफट आपको इस तरीके से नाश्ता तैयार करना है और आलू बॉईल करे हुए छीलने हैं, तो आप इस ट्रिक का इस्तेमाल करिए। इसके अलावा अगर गर्म आलू हो ना तो झारे को इस तरीके से भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये छोटे-छोटे काम हैं जिनको आप इस्तेमाल करके अपने रोज़ के घर के काम को काफ़ी हद तक आसान कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बताई गई जितनी भी ट्रिक्स हैं ये आपके लाइफ टाइम तक काम आएंगी और आपके खर्चे को भी बचाएंगी और आपका काम भी आसान करेंगी। तो जाते जाते दोस्तों अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।
तो दोस्तों ये कुछ छोटे-छोटे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ आपके घर के काम भी बेहद आसान हो जाते हैं। और इन सारे ट्रिक्स के ऊपर किसी तरीके का कोई भी फालतू खर्चा नहीं होता है। उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ कुछ नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।